एक बैट नुज आई है शेर मारकेट लिए इससे हमें यहां पर एक डाउन देखने को मिल सकता है रिजन है कि चैना ने वाइनिंग दे दी है कि मिल्ची डील भी वह शुरू कर दी है उन्होंने किसके खिलाब तैवान के खिलाब आप सबको पता है countries में थोड़ा सा महौल अच्छा नहीं चल रहा Taiwan ने बोला भी है कि China के aircrafts चाइना के aircrafts ने borders को cross कर दिया है तो friends borders पे आ चुके हैं by air और by sea दोनों मोड से तो friend military practice भी start कर दिये चाइना ने तो यहां से intentions का पता नहीं लग रहा बट अगर watch hit जाती है तो यह bad news है इससे globally market को जरूर impact पड़ेगा तो friend Taiwan ने भी बोला है कि वो defend करेंगे अगर ऐसा कुछ भी होता है बट friends यह एक negative news हो सकती है ऐसी news आने से भी market पे effect पड़ जाता है आपको पता है यह news आपको दिमाग में लेके चलनी है और अगर आप investment करना चाहते हैं तो आपको lump sum amount नहीं लगाना आपको SIP mode में या धीरे धीरे average करके लगाना है जो भी आप amount लगाना चाहते हैं किसी भी share पे आपके favorite share पे उससे पहले divide कीजिए और average करकर के slowly slowly investment कीजिए तब ही आप एक अच्छे अपने portfolio को green देखेंगे हमेशा और आप हमेशा news देखते रहे है globally क्या हो रहा है world में आपको update रहना बहुत ज़रूरी है अगर आप share market में investment करते हैं तो यह जो दो countries के बीच में महौल थोड़ा सा गरम हो रहा है इन news पे ध्यान रखें क्योंकि borders पे तो आ ही चुकी है military force और वहाँ practice हो रही है so this is all about कि market के लिए bad news क्या है अगर कुछ day end तक इसका impact पड़ता है तो कल market में हमें इसका impact देखने को मिल सकता है और भी कुछ दिन पहले भी से भी ये news आ रही थी और आपको पता था कि market थोड़ा negative भी थी so this is all about कोई next update आते हैं कोई भी good news आते हैं कोई भी positive news आती है market से related definitely provide करने वाली हूँ चैनल को किया है first time visit please कर दीचे subscribe किसी भी share में फ़रसे हैं review जाना चाहते हैं तो definitely comment box में जरूर पूछिए thank you so much